Hello my YouTube friend, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स अभी देखिए सुबह के साढ़े आठ बज चुके हैं और मैं आ गई हूँ किचन में अपना ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। और सुबह से जो है ऋषभ को भेजने के बाद जो है मैं अपनी एडिटिंग में लग गई थी, क्योंकि रात को मैंने एडिटिंग नहीं कर पाई थी, नींद आ गई थी बहुत ज़ोर से और सो गई थी मैं, तो एडिटिंग मेरी रह गई थी, तो अभी करी है। इसके बाद जो है वीडियो अपलोड करूँगी। तो अभी मैं ब्रेकफास्ट बनाने लगी हूँ। आद्या भी अभी सोई हुई थी, अभी उठने लग गई है वो भी। तो चलो ब्रेकफास्ट बनाते हैं।
तो यहाँ पे देखिए मैंने पत्ता गोभी और ये प्याज, टमाटर, गाजर गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया है और ये है शिमला मिर्ची, इनको पतला पतला काट लिया है। और आज जो है मैं बहुत ज़्यादा ही वो करने वाली हूँ, इसमें सॉसेस वगैरह डालने वाली हूँ, क्योंकि बोर हो गए हैं वही रोज़ का खा खा करके। तो आज मैं इसको थोड़ा अलग स्टाइल में बनाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो मैंने यहाँ पे देखिए इसमें नमक डाल दिया है, रेड चिली सॉस डाल दिया है और ये गई अब ग्रीन चिली सॉस। और इसके आगे मैं डालूँगी इसमें पास्ता पिज़्ज़ा सॉस और इसके बाद डालूँगी किसान केचप। तो केचप इसमें थोड़ा सा डाल लूँगी। और इसमें जो है आप चाट मसाला, मैगी मसाला और और भी कोई मसाले अगर खाते हैं तो वो भी इसमें डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स कुछ इस तरीके से उसका अच्छा सा चटपटा सा स्पाइसी सा मसाला बना लेना है। और मेरे फ़ोन में फ़ोन में नहीं, मेरे हाथ में फ़ोन है और मेरा स्टैंड जो है टूट गया है फ्रेंड्स। तो अभी मैं इसको मिक्स करके फिर इसके बाद देखिए इस तरीके से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। और अभी मैं इसको तवा रखा है यहाँ पे गर्म करने के लिए, तो इसमें थोड़ा सा घी डाल करके मैं और अभी ब्रेड को सेकेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा यहाँ पे तवे पे घी डाल लिया है और अब हम ब्रेड को सेकना स्टार्ट करेंगे। तो ब्रेड जो है मैं हमेशा जला देती हूँ, तो इस बार भी जो है ब्रेड मेरी जल ही जाएगी और अक्सर जल जाती है। मैं सोचती हूँ कि किसी दिन अच्छी अच्छी सेक लूँगी, लेकिन नहीं सेक पाती मेरे से और जली जाती है वो। तो ये देखिए जली भुनी सी ब्रेड हमारी सिक गई है यहाँ पे, तो आप इसको इग्नोर करिए और बस इसको बनाते हैं और उसके बाद जो है फिर यहाँ पे खाना एंजॉय करेंगे। तो ये देखिए एक हाथ में फ़ोन लेके एक हाथ से काम नहीं होता है, लेकिन ट्राई करा है मैंने, तो कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसा भी हो जाए तो हो जाता है। और अभी मेरा फ़ोन भी जो है ख़राब हो रहा है, तो यहाँ पे एक जैसे स्लो मोशन में कभी-कभी वीडियो चलना स्टार्ट हो जाता है मेरा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से भर लिया है और अभी देखिए कितना मस्त स्पाइसी सा बन गया है, तो आप सब भी खा लीजिए। आद्या भी हमारी उठ गई है सो करके, तो आद्या को भी मैंने यहाँ पे टेस्ट करा दिया है। तो नाश्ता पानी खाने के बाद अब हम आ गए हैं अपने क्राफ्ट पे। तो यहाँ क्राफ्टिंग में आज जो है मैं republic day के लिए कुछ कुछ आइडिया लगा रही थी, तो मैंने कहा क्या बनाए, तो आद्या ही मेरे सामने रहती है दिन रात, तो मैंने कहा चलो आद्या के लिए हेयर बैंड ही बना ले। तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ पट्टियाँ ली हैं, जिसको मैंने वाइट कलर की पट्टी को थोड़ा एक डेढ़ इंच रखा हुआ है और ग्रीन वाली को और ऑरेंज वाली को मैंने दो इंच के आसपास में रखा हुआ था और तीनों को जो है देखिए जोड़ लिया है मैंने यहाँ पे आपस में।
इस तरीके से जोड़ लिया है और जोड़ने के बाद इस पर प्रेस मार दिया है ताकि अच्छे से जो है ये खुल करके आ जाए। और यहाँ पे देखिए मैंने उल्टा रखा हुआ था, तो ऋषभ कह रहा मम्मा आपने उल्टा रखा हुआ है और हमारे इंडिया का फ्लैग इस तरीके से होता है। तो मैंने कहा अरे यार ये उल्टा सीधा पे मत जाओ, मैं अपना काम कर रही हूँ। <laughs> तो ये देखिए इसको इस तरीके से यहाँ पे पकड़ करके जोड़ना है। और ये देखिए मैंने यहाँ पे इसको जोड़ लिया है, सिल लिया है। और सिलने के बाद अब एक सेफ्टी पिन लिया है और सेफ्टी पिन की मदद से इसको हम जो फ्लैप करेंगे, सीधा करेंगे इसको। तो इस तरीके से यहाँ पे डाल करके देखिए इसको और आराम से जो है सीधा हो जाता है बहुत ही आसान तरीके से। तो इसी तरीके से मैं इसको सीधा कर लेती हूँ। और सीधा करने के बाद हम देखिए, ओहो क्या हो गया, मच्छर आ रहा है मेरे आसपास। <laughs> तो ये इसको सीधा करने के बाद हम इसको जो है बाकी का आप इसको प्रेस भी कर सकते हैं। और प्रेस करने के बाद इसको, अब मैंने प्रेस नहीं किया था लेकिन आप कर सकते हैं यहाँ पे अच्छे से बैठाने के लिए। और मुझे पेशेंस नहीं है, मैं बहुत जल्दी जल्दी काम कर लेती हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पे देखिए मैंने इसको सेफ्टी पिन को हटा लिया है और अभी इसका काम जो है ख़त्म हो गया। अब हमने यहाँ पे क्या किया था, आद्या के हेड के हिसाब से मैंने इसको आधा इंची कम करके जो है कट किया था। उसके जो भी मेज़र आ रहा था उससे आधा इंची कम कर लिया था मैंने इसको, रब, इसको जो क्या बोलते हैं इलास्टिक को। और इलास्टिक मैंने इसमें देखिए इस तरीके से इंसर्ट कर दिया है अच्छे से, इस तरीके से आराम से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये ज़्यादा मतलब लूज़ भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं, इतना हो कि चला जाए। तो मेरी दो इंच की यहाँ पे जो है थी, नहीं डेढ़ इंची की इलास्टिक थी, तो मैंने उसी के हिसाब से यहाँ पे कपड़ों का मेज़र किया था। और देखिए मेरे अच्छे से डल गई है। और अभी इसको इलास्टिक को इस तरीके से पकड़ के खींचेंगे ना तो इसमें अच्छी सी जो है सिलबटें बन जाएंगी। तो इसको खींच लिया है मैंने और खींचने के बाद अभी इसको जो है हम इलास्टिक को जोड़ेंगे। तो इसको ऐसे इस तरीके से एक के ऊपर रख के और हम इसको सिलाई कर देंगे। तो ये हमारा इलास्टिक अच्छे से यहाँ पे देखिए जुड़ गया है। और जुड़ने के बाद जो अभी कपड़ा बचा हुआ है ना, तो इस कपड़े को भी हम इसके अंदर ही घुसाएंगे और सही से इसको कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से इसको अंदर कर दिया था दोनों साइड से। और अंदर करने के बाद अभी इसको जो इलास्टिक को इस तरीके से मोड़ देना है दोनों साइड से पकड़ करके। और फिर उसके बाद जो कपड़ा है उसको अंदर घुसा देना है ताकि ओवरलैप हो जाए कपड़ा एक दूसरे के ऊपर। और ओवरलैप होने के बाद हम इस पर भी जो है सिलाई लगा देंगे, तो ये हमारा जो है पक्का हो जाएगा। और देखिए अभी सिंपल सा हुआ है, इसीलिए हम इसको कुछ अच्छा सा लुक देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चार इंच का, यहाँ पाँच इंच का मैंने यहाँ पे ग्रीन कपड़ा लिया है और मतलब एक एक इंच कम लिया है सबसे। तो सबसे लास्ट में जो है ऑरेंज वाला था थ्री इंच का। तो अभी देखिए तीनों को मैंने चारों तरफ से सिल लिया है डबल फोल्ड करके। और सिलने के बाद यहाँ पे एक कट लगाया है और इस कट को जो है हम सीधा करेंगे। सीधा हो गया है हमारा। अब इसके कॉर्नर निकालेंगे तो मैंने एक छोटा वाला पेचकस लिया है। आप कोई भी नुकीली चीज़ जैसे पेन, पेंसिल या कुछ भी आपके घर में हो, वो कील वगैरह, उससे आप जो इस तरीके से इसको कॉर्नर को निकाल सकते हैं।
और यहाँ पे जो है ऋषभ मेरी वीडियो शूट कर रहा है और बिल्कुल उसका बस चले तो बिल्कुल उस पर ही हाथ पे ही रख दे मेरे। <laughs> लेकिन बच्चा है, इतना हेल्प कर देता है, वही काफ़ी है मेरे लिए। तो तो यहाँ पे देखिए मैं इनके कॉर्नर जो है अच्छे से निकाल दूँगी और निकालने के बाद जो है इसको फिर अच्छा सा लुक देंगे हम। तो अभी पहले इसको सीधा कर लेते हैं और उसके बाद बताती हूँ कि इसको क्या करना है। तो देखिए मैंने तीनों को जो है अच्छे से सीधा कर लिया है और इसको अच्छे से मैंने अरेंज करके रख रख लिया है, जैसे हमारा indianflag होता है उस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए अभी मैं क्या करने वाली हूँ, इसको ऐसे आ, मतलब डबल फोल्ड करना है और यहाँ जो इसका सेंटर है उस पर हल्का हल्का सा निशान लगा लेना है इस तरीके से। आप निशान नहीं भी लगाएंगे तो चलेगा, अगर आपको इतना आइडिया है सेंटर का। मैं तो मतलब इस इसलिए बता रही हूँ कि अगर कोई घर में ऐसे बनाना चाहे तो उसको थोड़ा आइडिया हो जाए। और ऊपर वाले पार्ट को नहीं अटैच करना है, इसको सिर्फ एक ही जो अंदर का है उल्टी साइड का, उसी को इस तरीके से देखिए। सो इसे मतलब इस तरीके से करना है और इसको करने के बाद हमें फिर जो है इसको खींच लेना है। तो इसको अगर आप ऐसे भी कर सकते हैं डायरेक्ट भी, और किसी ग्लू गन से या फिर मतलब फैब्रिक ग्लू से इसको चिपका सकते हैं। लेकिन मैं तो जो धागे वाला पक्का काम करती हूँ, क्योंकि मेरी आद्या एक दिन में ही फाड़ फूड़ के अलग कर देगी, ग्लू वाले काम तो उसके पास टिकते ही नहीं है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से इसको बना लिया है और अब बनाने के बाद इसको सिल लूँगी अच्छे से। और सिलने के बाद जो इसका फाइनल लुक आ जाएगा इस तरीके से देखिए सिल करके, और इसमें पीछे की साइड में एक नॉट लगा देंगे और हमारा ये फाइनल जो है बन करके तैयार हो जाएगा। तो इसमें सिलवटें देखिए कितनी अच्छी बनी है, बहुत ही प्यारी लग रही है देखने में। और अभी यहाँ पे देखिए मैंने इसमें एक नॉट लगा के इसको कट कर लिया है और तीनों को इसी तरीके से मैंने देखिए यहाँ पे सिल लिया था। और इसको सिलने के बाद हमने इसको अरेंज करके रख लिया है। और इसको देखिए मैंने एक ब्लू कलर का कपड़ा लिया था, उसको पाइपिंग बना लिया है और उसकी पाइपिंग बनाने के बाद इस तरीके से लगा दिया। तो ये पूरा का पूरा जो है हमारा इंडिया का फ्लैग बन के तैयार हो गया है, क्योंकि ब्लू कलर का चक्र होता है ना उसमें, तो मैंने उसी तरीके का इसका थोड़ा सा लुक देना चाहा। और यहाँ पे मैं फैब्रिक ग्लू से इसको पेस्ट करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ये कोशिश हमारी नाकाम हो गई, क्योंकि इसको सूखने के लिए थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है, जो कि मैं नहीं दे सकती थी। इसको मेरे अंदर पेशेंस नहीं है इसको सुखाने का। तो मैंने कहा इसको सुखाने के चक्कर में बैठे रहेंगे ना तो बहुत टाइम चला जाएगा, इसलिए मैंने इसको क्या किया, फिर सुई धागे से लास्ट में ही इसको इसको भी तीनों को जो है अटैच कर लिया था अच्छे से। और अभी इन तीनों को अटैच करने के बाद हम जो है इसको हेयर बैंड के साथ जोड़ेंगे। तो अभी पहले इसके हाँ पाइपिंग जोड़ेंगे। तो यहाँ पे पाइपिंग को भी मैंने जो है सुई धागे से ही ए, मतलब सिल लिया था। और देखिए सिलने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको कट करके हटा दिया है। और अभी हम इसको जो है फाइनल करेंगे तो हेयर बैंड कहाँ गया? हाँ इधर है। तो हेयर बैंड को जो है हम यहाँ पे उठा करके और इसमें देखिए इस तरीके से इसको अटैच कर देंगे। तो यहाँ पे भी आप ग्लू गन का और फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं तो सुई धागा ही करूँगी क्योंकि मैं आद्या के साथ कोई रिस्क नहीं लेना चाहती, वो कांड करती रहती इस तरीके से। देखिए मेरा फाइनल बन के तैयार हो गया है और बहुत ही प्यारा बना है। तो ये देखिए कैसा लगा आप लोगों को, अच्छा लग रहा है मुझे तो बहुत ही बढ़िया। तो हेयर बैंड का फाइनल लुक इस तरीके से था और यहाँ पे इसको देखिए मैं अपने सर पे रख करके कहीं की महारानी समझ रही हूँ अपने आप को। और है ये इसको ऐसे ही मैंने रखा हुआ था सर पे क्योंकि आद्या के मेज़रमेंट का है, इसलिए मैं इसको पहनना नहीं चाहती हूँ। और आप लोग बताना <laughs> कैसी लग रही थी, बेकार ही लग रही हूँ मैं पहन के।
तो अभी आद्या के आद्या के सर के मेज़रमेंट का है, इसलिए मैं इसको पहन के ख़राब नहीं करना चाह रही हूँ। तो ये कैसा लग रहा है आप लोग बताना। और नेक्स्ट वीडियो में जो है आद्या को पहना करके दिखाऊँगी इसको कि आद्या के ऊपर जो है किस तरीके का लग रहा है ये। तो अभी तो वो सो रही है, इसलिए इसको नेक्स्ट ब्लॉग में बताऊंगी मैं। तो अभी की वीडियो में बस इतना ही। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.